नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भोपाल समेत मध्य प्रदेश के विभिन्न इलाकों का मौसम बदलेगा तो कई जगहों पर तेज हवाएं चलने और भारी बरसात को लेकर अलर्ट भी जताया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कई इलाकों पर बिपरजॉय का असर रहेगा तो कई जगहों पर मौसम के हलचल के साथ विभिन्न इलाकों का मौसम बदल सकता है। अगर आप भी मध्य प्रदेश के जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत किसी भी जिले, गाँव या शहर में रहते हैं पूरे मध्य प्रदेश के, तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में दिखेगा बिपरजॉय का असर, इन 25 जिलों में आज होगी बरसात। तो दोस्तों गुजरात से राजस्थान होते हुए उत्तर प्रदेश की तरफ बढ़ रहे तूफान बिपरजॉय ने मध्य प्रदेश की तरफ रुख कर लिया है और यहां पर बताया जा रहा है कि प्रदेश के मौसम में इसका असर खास दिखाई देगा। बताया जा रहा है कि सोमवार को ज्यादातर इलाकों पर बादल छाए रहे, वहीं कई जिलों में बूंदाबूंदी से मौसम सुहावना हो गया है। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले दो दिनों में बिपरजॉय का असर दिखाई देगा और आज और कल तेज हवाएं चलेगी और मौसम विभाग ने ग्वालियर, भोपाल, उज्जैन समेत पच्चीस जिलों में तेज हवाओं के साथ भारी बरसात की संभावना जताई है। मौसम विभाग के अनुसार बताया जा रहा है कि दोस्तों आज जो है ना कई जगहों पर पश्चिमी मध्य प्रदेश के स्थानों पर बरसात हो सकती है और बिपरजॉय तूफान का असर राज्य के भोपाल, उज्जैन और यहां पर बताया जा रहा है कि चंबल और ग्वालियर जिले में दिखाई देगा। साथ में यहां पर मौसम विभाग की माने तो राजगढ़ और यहां पर जो है रायसेन, विदिशा, सीहोर, अशोकनगर, शिवपुरी, दतिया, मुरैना, ग्वालियर, भिंड, श्योपुर, उज्जैन, शाजापुर, देवास, आगर, मालवा, नीमच और मंदसौर में भी तूफान की वजह से बारिश होने की संभावना है। बिपरजॉय का मध्य प्रदेश में दोस्तों प्रभाव दिख रहा है और ज्यादातर इलाकों पर, ज्यादातर जिलों में तापमान चालीस डिग्री से नीचे दर्ज किया जा रहा है। तापमान बेशक कमी आई है लेकिन उमस और गर्मी से अब बुरा हाल है। सीधी, रीवा, नरसिंहपुर और बालाघाट में दोस्तों सहित कई अन्य जिलों में लू और अन्य लोगों को परेशान किया जा रहा है। वही अच्छी खबर यह कि मानसून धीरे धीरे पश्चिम बंगाल, झारखंड और बिहार के हिस्सों में आगे बढ़ रहा है और इससे आज प्री मानसून की बरसात भी हो सकती है मध्य प्रदेश में। यानी दोस्तों मध्य प्रदेश में अगले दो अड़तालीस घंटों के दौरान मानसून सक्रिय होने के साथ ही विभिन्न इलाकों का मौसम बदलेगा और मानसून के दोस्तों अभी दो दिन और लगेंगे। बाईस जून के बाद दोस्तों मानसून दस्तक देगा। जी हाँ दोस्तों, एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, बाईस जून के बाद मानसून मध्य प्रदेश में दस्तक देगा और भारी बरसात के साथ मौसम बदलने वाला है। इस समय नमी और तेज हवाओं के साथ दोस्तों कारण मध्य प्रदेश के अनेक स्थानों पर तेज हवाओं के साथ दौर चल रहा है और ऐसे में तापमान में गिरावट आई और लोगों को तेज गर्मी से राहत मिली है। पूर्वी मध्य प्रदेश के कुछ स्थानों को छोड़कर प्रदेश के अधिकांश स्थानों पर अधिकांश तापमान चालीस डिग्री से कम बना हुआ दिखाई दे रहा है। प्री मानसून एक्टिविटी तेज होने के कारण इंदौर, भोपाल में हल्की बौछारें पड़ सकती है। फिलहाल तापमान बहुत ज्यादा बढ़ोतरी नहीं हुई है। मानसून की बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों की ब्रांच सक्रिय है। ऐसे में मानसून आगे बढ़ता है जो कि विभिन्न इलाकों पर एंट्री कर सकता है। मौसम विभाग की माने तो पश्चिमी चक्रवात के धीरे धीरे क्षीण दोस्तों जो है यहाँ पर बंगाल की खाड़ी में मानसून की सक्रियता बढ़ने लगी है। मौसम में बदलाव होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा और उतार चढ़ाव जारी रहने और मौसम में बदलाव आने के संकेत विभिन्न इलाकों पर देखने को मिल सकता है। ग्वालियर समेत भोपाल में भी दो दिनों तक दोस्तों जो है यहाँ पर बरसात को लेकर अलर्ट जताए जा रहे हैं। मौसम विभाग की माने तो ग्वालियर, चंबल, बैतूल में आदि जगहों पर आज बरसात को लेकर अलर्ट है और ग्वालियर, शिवपुरी समेत आठ जिलों में दोस्तों जो है चौबीस घंटे के भीतर चार इंच अधिक बरसात होने को लेकर अलर्ट जारी किया गया। यानी कि दोस्तों आज बरसात तो होने वाली है और वही दोस्तों आपको गर्मी से भी राहत मिलेगी और आज से दो दिनों के दौरान दोस्तों बादलों की आवाजाही और बाईस तारीख के बाद तो दोस्तों मानसून सक्रिय होगा ही होगा। और अब भोपाल, विदिशा, रायसेन, सीहोर, राजगढ़, उतला और उज्जैन, रतलाम, देवास, शाजापुर, मंदसौर, नीमच, नर्मदापुरम, बैतूल में बारिश होने की संभावना वही दूसरी तरफ अलीराजपुर, झाबुआ, इंदौर में आदि बादल छाएंगे और कुछ जगहों पर पचास मिलीमीटर से ज्यादा बरसात हो सकती है। इससे पहले दोस्तों आए तूफान का असर देखने को मिला और आज शाम तक शिवपुरी के दोस्तों विभिन्न इलाकों पर जो है बरसाती मौसम और उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है और पिछले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भी बादलों की वजह के साथ मौसम में हलचल होगी, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मध्य प्रदेश में दोस्तों बूंदाबूंदी होने और उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार विभिन्न इलाकों पर देखने को मिल सकता है। अगर आप भी मध्य प्रदेश में रहते हैं तो कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। वही दोस्तों अब एक एक जिले की बात करें तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं पूरे जबलपुर में रात के समय उनतीस, तीस, इकतीस तो दिन में सैंतीस, अड़तीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे। शुक्रवार, शनिवार, रविवार से बरसात की गतिविधियों में जारी और मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। जबलपुर की बात करें तो उनतीस तीस रात के समय तो दिन के समय चालीस के नीचे तापमान रहेगा, चार दिन बूंदाबूंदी, शनिवार रविवार से बरसाती गतिविधियां जारी रहने, मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा और बादलों की आवाजाही जारी रहेगी। वही दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब कटनी की बात करें तो कटनी में जो है रात के समय उनतीस तीस इकतीस तो दिन में अड़तीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों में इजाफा देखने को मिलेगा, उतार चढ़ाव जारी और भारी मौसम में बदलाव आते हुए नजर आएगा। भोपाल की बात करें तो भोपाल में सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस बादल छाएंगे, मौसम में हलचल होगी, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और बादलों की वजह के साथ शनिवार रविवार से बरसात होगी। सीधी में उनतीस तीस इकतीस रात के समय तो दिन में चालीस इकतालीस बादल छाएंगे, छिटपुट बरसात के आसार है, गर्मी से राहत मिलेगी अगले चौबीस घंटों के दौरान। और यहाँ पर रविवार से दोस्तों भारी बरसात होने के आसार एक बार फिर से देखने को मिलेंगे। आपको चार से पांच दिन का इंतजार करना पड़ेगा, उसके बाद बरसात की गतिविधियों में इजाफा देखने को मिलेगा। बड़वानी की बात करें तो अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में सैंतीस अड़तीस उनचालीस के करीब तापमान रहेगा, चार दिन बादल, शनिवार रविवार को बरसात होगी, बादल छाएंगे, मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी रहेगा। ग्वालियर में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में तीस इकतीस पूरे सात दिन बादलों की आवाजाही, जिसमें बुधवार को भारी बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव होगा और उतार चढ़ाव बुधवार को भी बरसात की गतिविधियों में इजाफा देखने को मिल सकता है। यहाँ पर धार की बात करें तो चार दिन दोस्तों मौसम साफ रहेगा, बादलों की आवाजाही रहेगी, कुछ इक्का दुक्का स्थानों पर गर्मी पड़ेगी, लेकिन शनिवार रविवार को छिटपुट और सोमवार मंगलवार को बरसात की गतिविधियों में इजाफा होने और मौसम में बदलाव और उतार चढ़ाव और मौसम ठंडा हो जाएगा शनिवार रविवार से। उज्जैन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों बादलों की आवाजाही बनी हुई है, कुछ इलाकों पर जो है बूंदाबूंदी है तो कई जगहों पर गर्मी का प्रकोप है, लेकिन शुक्रवार से मौसम बदलेगा और शनिवार से दोस्तों बरसात की गतिविधियों में इजाफा देखने को मिलेगा, मौसम में बदलाव आएगा और कुछ जगहों पर भारी मौसम में बदलाव के साथ बरसात हो सकती है। वही दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि हरदा में तीन दिन बादलों की आवाजाही, गर्मी का प्रकोप, शुक्रवार शनिवार से मौसम बदलेगा और शनिवार रविवार से भारी बरसात देखने को मिल सकती है। इंदौर में चार दिन गर्म मौसम रहेगा, बादल छाएंगे, शनिवार रविवार को भारी बरसात हो सकती है, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन होगा। शिवपुरी की बात करें तो शिवपुरी में मौसम में हलचल है, उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। रात के समय पच्चीस छब्बीस तो दिन में चालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में हलचल होगी और यहाँ पर चार दिन भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। मंदसौर में दोस्तों छब्बीस सत्ताईस रात के समय तो दिन के समय यहाँ पर तीस बत्तीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, गर्मी का प्रकोप रहेगा, शनिवार रविवार से बरसात होगी, मौसम में हलचल होगी, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होने के आसार है। रायसेन की बात करें तो सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय तो दिन में तैंतीस चौंतीस पैंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में हलचल देखने को मिलेगी और शनिवार रविवार से बरसात होने उतार चढ़ाव जारी रहने और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव होगा। वही दोस्तों शाजापुर की बात करें तो छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन में तैंतीस, चौंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, तीन दिन छिटपुट, शुक्रवार, शनिवार, रविवार से भारी बरसात होगी, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। वही दोस्तों यहाँ पर विदिशा की बात करें तो सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन के समय मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी, बुधवार, गुरुवार से बरसात होने, उतार चढ़ाव जारी रहने और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव होने के आसार भी जताए जा रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों विभिन्न इलाकों पर श्योपुर का मौसम बदलेगा, रात के समय छब्बीस, सत्ताईस तो दिन में तीस, बत्तीस के करीब तापमान रहेगा, चार दिन बादल छाएंगे, बरसाती मौसम होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं का बदलाव देखने को मिलेगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होने के आसार है। वही दोस्तों यहाँ पर विभिन्न इलाकों पर जो है अशोकनगर में रात के समय छब्बीस, सत्ताईस तो दिन के समय मौसम बदलेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और यहाँ पर तीन दिन बादलों के वजह मौसम साफ और गुरुवार शुक्रवार से बूंदाबूंदी, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और कुछ इलाकों पर भारी मौसम में बादलों की वजह के साथ बरसात हो सकती है। वही दोस्तों यहाँ पर सतना की बात करें तो रात के समय उनतीस तीस तो दिन में चालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, छिटपुट बरसात हो सकती है और यहाँ पर रविवार सोमवार से बरसात की गतिविधियों में इजाफा, मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी रहेगा। गुना की बात करें तो पच्चीस छब्बीस रात के समय तो दिन में इकतीस बत्तीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, गुरुवार शुक्रवार से बूंदाबूंदी, मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी रहेगा। यहाँ पर खंडवा में अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय दिन में सैंतीस अड़तीस के करीब तापमान रहेगा, चार दिन बादल छाएंगे, मौसम ठंडा सोना रहेगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और शनिवार रविवार से बूंदाबूंदी, मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी रहेगा। यहाँ पर डिंडोरी में छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में छत्तीस सैंतीस के करीब तापमान रहेगा, दो दिन बादल, गुरुवार शुक्रवार को हल्की बूंदाबूंदी होगी, मौसम में हलचल देखने को मिलेगी और शनिवार रविवार से बरसात होगी, बिजली चमकेगी, मौसम में परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी रहेगा। होशंगाबाद में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में छत्तीस सैंतीस, चार दिन बादल छाएंगे, मौसम में हलचल होगी, शुक्रवार शनिवार से हल्की बूंदाबूंदी, मौसम में हलचल होगी, उतार चढ़ाव जारी और रविवार सोमवार से भारी बरसात भी देखने को मिल सकती है। सिंगरौली में उनतीस तीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास तापमान रहेगा, गुरुवार शुक्रवार को बरसात होगी, मौसम में हलचल देखने को मिलेगी, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और यहाँ पर तेज हवाओं के साथ बरसात हो सकती है। उमरिया में अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय दिन में चालीस के नीचे तापमान रहेगा, गुरुवार शुक्रवार से बरसात होगी, रविवार सोमवार से भारी बरसात और बिजली चमक सकती है। रतलाम में चार से पांच दिन मौसम साफ रहेगा और शनिवार रविवार से बरसात होगी, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। वही दोस्तों यहाँ पर राजगढ़ की बात करें तो सत्ताईस अट्ठाईस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस डिग्री तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में हलचल, शुक्रवार शनिवार से हल्की बूंदाबूंदी, तब तक गर्म मौसम रहेगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। यहाँ पर देवास में दोस्तों चार दिन छिटपुट और शनिवार रविवार से बरसात देखने को मिल सकती है, मौसम में हलचल देखने को मिलेगी। यहाँ पर बताया जा रहा है कि छतरपुर में गुरुवार से बरसात होगी, अलीराजपुर में पांच दिन के बाद रविवार सोमवार से बरसात होगी, बुरहानपुर में चार दिन मौसम गर्म, शनिवार रविवार को छिटपुट सोमवार से बरसात होगी, भिंड में आज से बरसाती मौसम देखने को मिल सकता है, सागर में पांच दिन के बाद बरसात होगी, नीमच में चार दिन के बाद, दतिया में दोस्तों बुधवार गुरुवार को बरसात होगी, यहाँ पर पन्ना में पांच दिन के बाद बरसात होगी, सीहोर, रीवा, सिवनी, शहडोल, दमोह, टीकमगढ़ और झाबुआ में भी दोस्तों चार से पांच दिन के बाद बरसात की गतिविधियां, मुरैना, नरसिंहपुर, बालाघाट, मंडला, छिंदवाड़ा, बैतूल, अनूपपुर, आगर, निवाड़ी समेत विभिन्न इलाकों पर चार से पांच दिन के बाद बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। मौसम में हलचल होगी, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होने के आसार जताए जा रहे हैं। तो यह था दोस्तों पूरे के पूरे मध्य प्रदेश का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।